हेलो फ्रेंड, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। अगर आप लोग भी दस हज़ार रुपये से कम के प्राइस में अपने लिए नया ऑलराउंडर स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे हो तो आज के टॉप थ्री स्मार्टफोन के वीडियो को आप लोगों को बिल्कुल भी मिस नहीं करना चाहिए। तो बिना देरी करे चलिए वीडियो को हम शुरू करते हैं। थर्ड नंबर पे आता है माइक्रोमैक्स का In Note1। माइक्रोमैक्स के In Note1 को नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये के प्राइस में फोर जी बी की रैम और सिक्सटी फोर जी बी स्टोरेज वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं। माइक्रोमैक्स के In Note1 को थर्ड नंबर पर रखने की सबसे बड़ी वजह है कि ये स्मार्टफोन काफ़ी टाइम पहले लॉन्च हुआ। बाकी स्पेसिफिकेशन के मामले में ये स्मार्टफोन आज भी काफ़ी सारे स्मार्टफोन को बीट करता है। माइक्रोमैक्स के In Note1 का एक सबसे बड़ा एडवांटेज है इसका गेमिंग प्रोसेसर। मीडियाटेक का हीलियो जी एट्टी फाइव का एक पावरफुल गेमिंग प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। एक अच्छे गेमिंग प्रोसेसर के साथ साथ 6.67 इंच की फुल एच डी प्लस पांच होल वाली I P S display देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 60 हर्टेज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। कैमरा सेगमेंट की अगर बात करी जाए तो बैक में क्वाड रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। 48 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है जिसमें 4x डिजिटल जूम का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। बाकी के तीन कैमरे five plus two plus two megapixel के मिल जाते हैं विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। वहीं सेल्फी के लिए 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है जो कि दस हज़ार रुपये से कम के प्राइस में एक अच्छे गेमिंग प्रोसेसर के साथ साथ फ्रंट और बैक दोनों में काफ़ी अच्छा कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। बैटरी सेगमेंट की अगर बात करी जाए तो 5000 थाउजेंड एम ए एच की एक बड़ी बैटरी मिल जाती है। 18 वाट के फास्ट चार्जिंग के साथ यूएसबी टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है और सिक्योरिटी फीचर के लिए बैक में फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाते हैं जो कि दस हज़ार रुपये से कम के प्राइस में माइक्रोमैक्स के In Note1 में एक अच्छा गेमिंग प्रोसेसर, एक अच्छी क्वालिटी की डिस्प्ले, फ्रंट और बैक का एक अच्छा कैमरा सेटअप, बिग बैटरी के साथ साथ फास्टेस्ट चार्जिंग, मतलब दस हज़ार रुपये से कम के प्राइस में ये एक बेस्ट ऑलराउंडर स्मार्टफोन। नंबर पे आता है इन्फिनिक्स का नोट 12। इन्फिनिक्स के नोट 12 को भी नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये के प्राइस में फोर जी बी की रैम और सिक्सटी फोर जी बी स्टोरेज वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं। इन्फिनिक्स के नोट 12 के भी काफ़ी सारे एडवांटेज देखने को मिल जाती है, पर पहला एडवांटेज है इसकी बेस्ट क्वालिटी की डिस्प्ले, क्योंकि दस हज़ार रुपये से कम के प्राइस में भी इन्फिनिक्स के नोट 12 में 6.7 इंच की full H D plus AMOLED display देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 60 हर्टेज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। दूसरे सबसे बड़ा एडवांटेज की अगर बात करी जाए तो वो है इसका गेमिंग प्रोसेसर। मीडियाटेक का हीलियो जी एट्टी एट का एक गेमिंग प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। एक अच्छे गेमिंग प्रोसेसर के साथ साथ बैक में डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। 50 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है, बाकी का दूसरा कैमरा 2 मेगापिक्सल का मिल जाता है with quad LED flash light के साथ। वही सेल्फी के लिए 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है और आप लोगों को सेल्फी में भी डुअल एलईडी फ्लैश लाइट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जो कि लो लाइट के मामले में आप लोग सेल्फी से भी काफ़ी अच्छी फोटो क्लिक कर सकते हैं। बैटरी सेगमेंट का अगर बात करी जाए तो 5000 एम ए एच की एक बड़ी बैटरी मिल जाती है और दस हज़ार रुपये से कम के प्राइस में इन्फिनिक्स का नोट 12 पहला ऐसा स्मार्टफोन जिसमें आप लोगों को 33 वाट का फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। सिक्योरिटी फीचर के लिए साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाते हैं इन्फिनिक्स के नोट 12 में, जो कि दस हज़ार रुपये से कम के प्राइस में काफ़ी अच्छी डील है अगर आप लोग इन्फिनिक्स का ही स्मार्टफोन लेना चाहते हो। आप लोग भी नियर स्टॉक एंड्रॉयड वाला नया ऑलराउंडर स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे हो तो फर्स्ट नंबर पे आता है मोटो का जी थर्टी वन। मोटो के जी थर्टी वन को दस हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये के प्राइस में फोर जी बी की रैम और सिक्सटी फोर जी बी स्टोरेज वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं। साढ़े दस हज़ार रुपये के प्राइस में आप लोगों को नियर स्टॉक एंड्रॉयड का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। एक क्लीन यूआई देखने को मिलती है, फोन में कोई भी ब्लोटवेयर देखने को नहीं मिलता, सिर्फ इसी वजह से फोन काफ़ी ज़्यादा स्मूथ बन जाता है। वहीं दूसरे सबसे बड़े एडवांटेज की अगर बात करी जाए तो वो है इसका गेमिंग प्रोसेसर, क्योंकि मोटो के जी थर्टी वन में भी मीडियाटेक का हीलियो जी एट्टी फाइव का एक अच्छा खासा गेमिंग प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। एक अच्छे गेमिंग प्रोसेसर के साथ साथ 6.4 इंच की full H D plus punch hole वाली एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए 60 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। जहां मोटो का जी थर्टी वन गेमिंग और डिस्प्ले के मामले में बेस्ट है, वही ये स्मार्टफोन कैमरे के मामले में बेस्ट है, क्योंकि बैक में ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। 50 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है, बाकी के दो कैमरे एट प्लस टू मेगापिक्सल के मिल जाते हैं विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। वहीं सेल्फी के लिए 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। बैटरी सेगमेंट की अगर बात करी जाए तो 5000 थाउजेंड एम ए एच की एक बड़ी बैटरी मिल जाती है। यूएसबी टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। पर मोटो के जी थर्टी वन का एक माइनस पॉइंट भी, क्योंकि क्योंकि मोटो के जी थर्टी वन में यूएसबी टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट तो देखने को मिल जाता है, पर कोई भी फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है। सिक्योरिटी फीचर के लिए ये साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है मोटो के जी थर्टी वन में, जो कि साढ़े दस हज़ार रुपये के प्राइस में काफ़ी अच्छे स्पेसिफिकेशन के साथ आता है। बस इसका एक ही माइनस पॉइंट है कि आप लोगों को कोई भी फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है।